हेलो एवरिबन वेल्कम टू जीवी टुटोरियल तो जो हमने पिछले लेक्चर में जो भी कुछ पढ़ा हम उसके आज कॉंटिनिय में पढ़ेंगे तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है टैक्जोनॉमिकल केटेगरीज ठीक है पिछले हमने जो भी पढ़ लिया उसके आग पिखलेंगेटर के जया अब जीह पूसको क्लासिफमय कर रहे है तो इसको हम अलग-अलग कैटेगरीज में इसको अलग-लग को क्लासिफाइग किया जाता तो अलग-अलग किया है सबके चोटे-चोटे अलग-अलग ranks होते हैं वैसे ही यहाँ पे भी सबके अलग-अलग ranks है Each step or rank is called tag zone होस हर एक rank को हम बोलते हैं tag zone Every organism is classified into these tag zone according to the similarity and differences between each other कोई भी चीज हमने जब discover की उसको नाम दिया है तो हम उसको कैसे classify करते हैं उस पाकियों के differences और similarities को resemble करके उसको resemble उसको resemble हैं उसको resemble हैं उसको देखते हैं कि किस के साथ वो किस के similar है और किस के different है There are different tag zone in the hierarchy where species is the smallest and kingdom is the largest group according to the classification जब भी हम classify कर रहे हैं tag zone हो में categories पढ़ रहे हैं उसमें जो सबसे छोटा जो rank है वो है species का और जो सबसे बड़ा rank है वो है kingdom तो यह हैं आपके different tag zones in descending order सबसे पहले है सबसे जो बड़ा order है वो है सबसे जो बड़ा order descending order है सबसे जो बड़ा tag zone है वो है kingdom उसके बाद आता है phylum, division, class उसके बाद है order, फिद जीनस और सबसे last में सबसे जो छोटा tag zone है वो है आपका species तो आप में इसको detail में पढ़ेंगे सबसे पहला है आपका species तो species क्या है एक group of organism which resemble one another morphologically ठीक है morphology देखने में यह जैसे हो and reproductive characters और morphologically उनके reproductive characters same होने चाहिए and which can interbreed within themselves is called species species जो आपस में reproduction कर सकते हैं उनको हम बोलते हैं species अगर आप शौट में पढ़ें तो species एक ऐसा group है जो आपस में reproduce कर सकता है अगर दो चीज़े दो organism आपके पास आपस में reproduce नहीं कर सकते तो इसका मतलब हो species अलग-अलग है take an example of mango its name is Mangyphera indica Mangyphera indica है तो यहाँ पर क्या है indica क्या है species और Mangyphera क्या है genus है यह पहले भी पढ़ा था जह हमने binomial nomenclature पढ़ा है कि दो नाम होते हैं तो first one है वो genus होता है तो second one है वो species होता है उसको देखो हमने इटैलिक में लिखा हुआ है यह भी रूल में था lion species is leo of genus panthers ठीक है panthera sorry while tiger species is tigres of genus panthera दोनों का genus क्या है panthera है और species देखो अलग-अलग points to delimit a species एक species को हम कैसे recognize करते हैं कि वो species से बाहर नहीं जाना है एक borderline जब बनाते हैं delimit करते हैं तो क्या points जो है दियान में रखते हैं वो हैं देखो different members can interbreed interbreed होना चाहिए there is complete anatomical structure देखने में चाहिए वो थोड़े बहुते अलग हो थोड़े से अलग दिखे पर anatomically वो जो हैं बिलकुल similar होने चाहिए all the members are derived from a common ancestor all the members contain similar genetic material सबको जो genetic material है वो same होने चाहिए जैसे number of chromosomes जो है वो similar होने चाहिए at the molecular level there is similar in the types of proteins enzymes, hormones and other biochemicals यह सब जो है similar होने चाहिए next आपका genus genus क्या है it is a group of close related species जब species जो है 2 या 2 से जादर species जो है आपस में आप relate कर रही है तो उनको क्या उठा के एक group के अंदर रख दे जाता है जिसको हम बोलते है genus अब genus दो टाइप के होते है वो ताब monotypic दूसरा होता है polytypic monotypic genus वो है जिसमें सिर्फ एक ही species आपके आती है तेक है जैसे homo sapiens और polytypic वो होती है जिसमें 2 या 2 से जादा species जो है एक ही group के अंदर आ जाएं दूसको हम बोलते हैं polytypic जिसमें सोलनम जो है आपका हैस लाज नमर आफ close related species लाइक सोलनम टूबरिसम जिसको हम पोटेटो बोलते हैं सोलनम मेलोगनेन जिसको हम ब्रिंजल बोलते हैं और सोलनम नेगरम जिसको हम नाइट शेड बोलते हैं similarly genus panthera contains closely related species of lion, tiger, leopard and jaguar यह सारे किसको अंदर आ रहे हैं दुको हम जब नाम पढ़ते हैं जब इनको दिया हो तो क्या क्या नाम इनका panthera leo, panthera tigris, panthera paddles and panthera onka ठीक है यह सब उनी के नाम है और सारे एक ही genus के अंदर है अलग-अलग species हैं पर सारे के सारे जो है एक ही genus के अंदर ओस genus है panthera different species of cats comes under the genus phallus अगर cats के हम बात करें तो उनको एक अलग category अलग-अलग जो है genus में रखा गया उस genus का नाम है phallus next up family, family क्या है it is a taxonomical category which contains one और more related genus जब genus भी जो है आपस भी दो या दो से जादर relate कर रहे हैं तो उसको भी उठा के एक category के अंदर अग दिया जाता है इसको हम बोलते हैं family all the genera of a family have some common features genus phallus and panthera are included in the family phallus और पैंथरा जो है this category includes one or more related families अब जब families भी या दो या दो से जादर relate करनी उनको भी उठा के order के अंदर अग दिया जाता है for example families phallus and kennedy phallus अभी आपने पड़ा कि उसमें क्या क्या आरहा है आपका cats आ रही हैं और leopard वगरा आ रहे हैं panthera genus आ रहा है और phallus आ रहा है और kennedy में क्या आ रहा है dogs, fox and walts ये जो हैं kennedy में आते हैं और included in the order Carnivora ये सब को किसमें रख दिया गया है Carnivora में रख दिया गया है along with other families like Hanniday जिसमें हैना साते हैं and your seedages में beers आते हैं ये सारे के सारे जो हैं ये भी families थी इनको ठाके उन्हें किस order के अंदर रखा है Carnivora this category and other higher categories are differentiated on the basis of aggregate related characters ठीक है related characters देखे जाते हैं उन्हें को एक ही category में रख दाता है next year class a group of close related orders is called class close related orders हैं तो उसको grouping करके classify करके similar class के अंदर रखा जाता है for example like mammalia mammalia is class which contains many orders अब इसके अंदर बोट से orders है mammalia के है एक class है जैसे first है chiropatera chiropatera में आपके आते है bats marsupilia kangaroos आते हैं rodentia में आते हैं rodents rabbit हो गया rat हो गया इसारे rodents में आते हैं and primata primata में आते हैं आपके apes और man ये सारे जो है order जो है ये किस के अंदर आ रहे है mammalia के अंदर next आपका division और phylum division जब हम बात करते हैं तो division और phylum जो है एक ही चीज़ है but जब हम botany में पढ़ रहे है botany का कुछ पढ़ रहे है botany की classification पढ़ रहे है plants के बारे में पढ़ रहे हैं तो avis avis भी अंदर सारे बर्ड्स आते है mammalia वो animals जो दूद देते हैं जिनके अंदर memory glands है और जिनकी बाड़ी में hair होते हैं जैसे humans reptilia जो crawling animals होते हैं जैसे snake हो गया और amphibia amphibia वो होते हैं जो जमीन पे भी रहते हैं और पानी में भी रहते हैं जिनका dual habitat होते है ठीक है next is your kingdom it is the highest taxonomy category जो उपर वाले जो category है सबसे जो higher taxonomy है उसको हम बोलते हैं kingdom ठीक है दो kingdom जैसे हमने एक तर example ही है kingdom planty है kingdom animalia planty में सारे के सारे plants आ जाते हैं ठीक है अब हर एक plant के अपना पना character है पर सारे जब हम plants के बात कर रहे हैं तो उसको हमने एक higher category में ले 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 जिसको हम बोलते है kingdom planty और kingdom animalia के अंदर जो है सारे animals आते हैं ठीक है ठीक है ठीक है थैंक यू सो मच प्लीज सब्सक्राइब तो दे चैनल फार मोर वीडियोस थैंक यू